C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar.
पाठ सात, Kavita, Jalate Chalo.
पृष्ठ संख्या साठ।
Jalate Chalo ये दिए Sneh भर भर, कभी तो धरा का अंधेरा मिटेगा। भले shakti विज्ञान में है निहित वो, कि जिससे Amavas बने Purnima सी। मगर विश्व पर आज क्यों दिवस ही में घिरी आ रही है Amavas Nisha सी। बिना Sneh विद्युत दिए जल रहे जो, बुझाओ इन्हें यूँ न पथ मिल सकेगा। जला दीप पहला तुम्ही ने Timir की, Chunauti प्रथम बार Swikaar की थी। Timir की सरित पार करने तुम्ही ने बना दीप की नाव तैयार की थी। बहाते चलो नाव तुम वो निरंतर, कभी तो Timir का किनारा मिलेगा। युगों से तुम्ही ने Timir की शिला पर दिए Anginat है निरंतर जलाए। समय Sakshi है कि जलते हुए दीप अनगिन तुम्हारे पवन ने बुझाए।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में तीन दीपकों का चित्र है और इस पाठ के निचले भाग में कुछ बच्चे दीपक को नाव की तरह तैरा रहे हैं। बच्चे बड़े प्रसन्न मुद्रा में हैं। यहाँ एक नाव भी है। पृष्ठ संख्या इकसठ। इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में अंधेरे को दिखाया गया है और साथ ही एक लड़की के हाथ में दिया है। दिए से प्रकाश निकल रहा है।
मगर बुझ स्वयं ज्योति जो दे गए वे, उसी से Timir को उजेला मिलेगा। दिए और Toofan की ये कहानी चली आ रही और चलती रहेगी। जली जो प्रथम बार लौ दीप की, Swarn सी जल रही और जलती रहेगी। रहेगा धरा पर दिया एक भी यदि, कभी तो Nisha को सवेरा मिलेगा। कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी।
इस पृष्ठ के निचले भाग में कवि का चित्र है। इसके नीचे लिखा है 1916 से उन्नीस सौ अट्ठानवे। कवि से परिचय। अभी आपने जो Kavita पढ़ी है, उसे Hindi के प्रसिद्ध कवि द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी ने लिखा है। बाल साहित्य के चर्चित रचनाकारों में द्वारिका प्रसाद माहेश्वरी का नाम प्रमुखता से लिया जाता है।
उन्होंने बच्चों के लिए बहुत सी रचनाएँ लिखी हैं। उनके द्वारा लिखित हम सब सुमन एक उपवन के जैसे गीत आज भी बहुत लोकप्रिय हैं। पृष्ठ संख्या बासठ। पाठ से आइए अब हम इस Kavita से अपनी मित्रता को और घनिष्ठ बना लेते हैं। इसके लिए यहाँ कुछ गतिविधियाँ दी गई हैं। हो सकता है कि इन्हें करने के लिए आप Kavita को फिर से पढ़ने की आवश्यकता अनुभव करें। मेरी समझ से क यहाँ दिए गए प्रश्नों का सटीक उत्तर कौन सा है? उसके सामने तारा बनाइए। एक, इनमें से कौन सी बात इस Kavita में मुख्य रूप से कही गई है? एक, भलाई के कार्य करते रहना। दो, दीपावली के दीपक जलाना। तीन, बल्ब आदि जलाकर अंधकार दूर करना। या चार, Timir मिलने तक नाव चलाते रहना। अब आप सटीक उत्तर के सामने तारा बनाइए। दो, जला दीप पहला तुम्ही ने Timir की, Chunauti प्रथम बार Swikaar की थी। ये वाक्य किससे कहा गया है? इस वाक्य में तुम्ही शब्द रेखांकित है। एक, Toofan से। दो, मनुष्यों से। तीन, दीपकों से। या चार, Timir से। ख, अब अपने मित्रों के साथ चर्चा कीजिए और कारण बताइए कि आपने ये उत्तर ही क्यों चुने।
मिलकर करे मिलान। Kavita में से चुनकर कुछ शब्द यहाँ दिए गए हैं। अपने समूह में इन पर चर्चा कीजिए और इन्हें इनके सही अर्थों या संदर्भों से मिलाइए। इसके लिए आप शब्दकोश, इंटरनेट या अपने शिक्षकों की सहायता ले सकते हैं।
पृष्ठ संख्या तिरसठ।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में दो स्तंभ हैं, शब्द और दूसरा है अर्थ या संदर्भ। शब्द शीर्षक के नीचे लिखा है, एक Amavas, दो Purnima, तीन विद्युत दिए, चार युग। और अर्थ या संदर्भ शीर्षक के नीचे लिखा है, एक पूर्णमासी वो तिथि जिस रात चंद्रमा पूरा दिखाई देता है। दो विद्युत दिए अर्थात बिजली से जलने वाले दीपक, बल्ब आदि उपकरण। तीन समय काल युग संख्या में चार माने गए हैं, सत्ययुग, सतयुग, त्रेतायुग, द्वापर युग और कलयुग। और चार अमावस्या, जिस रात आकाश में चंद्रमा दिखाई नहीं देता। पंक्तियों पर चर्चा।
Kavita में से चुनकर कुछ पंक्तियाँ यहाँ दी गई हैं। इन्हें ध्यान से पढ़िए और इन पर विचार कीजिए।
आपको इनका क्या अर्थ समझ में आया? अपने विचार अपने समूह में साझा कीजिए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। दिए और Toofan की ये कहानी चली आ रही और चलती रहेगी। जली जो प्रथम बार लौ दीप की, Swarn सी जल रही और जलती रहेगी। रहेगा धरा पर दिया एक भी यदि, कभी तो Nisha को सवेरा मिलेगा।
इस पृष्ठ के निचले भाग में एक चित्र है। इस चित्र की बाईं ओर दो मेज हैं, साथ में एक घड़ा है और दो मेजों में से एक के ऊपर जलता हुआ दीपक है। साथ ही इस चित्र की दाईं ओर तेज चल रही आंधी और Toofan है। देखते हैं दोनों में से कौन जीतता है।
पृष्ठ संख्या चौसठ। सोच विचार के लिए Kavita को एक बार फिर से पढ़िए, पता लगाइए और अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए। क, Kavita में अंधेरे या Timir के लिए किन वस्तुओं के उदाहरण दिए गए हैं? ख, ये Kavita आशा और उत्साह जगाने वाली Kavita है। इसमें क्या आशा की गई है? ये आशा क्यों की गई है? ग, Kavita में किसे जलाने और किसे बुझाने की बात कही गई है? Kavita की रचना, Jalate Chalo ये दिए Sneh भर भर, कभी तो धरा का अंधेरा मिटेगा। इन पंक्तियों को अपने शिक्षक के साथ मिलकर लय सहित गाने या बोलने का प्रयास कीजिए। आप हाथों से ताल भी दे सकते हैं। दोनों पंक्तियों को गाने या बोलने में समान समय लगा या अलग-अलग। आपने अवश्य ही अनुभव किया होगा कि इन पंक्तियों को बोलने या गाने में लगभग एक समान समय लगता है। केवल इन दो पंक्तियों को ही नहीं, इस Kavita की प्रत्येक पंक्ति को गाने में या बोलने में लगभग समान समय ही लगता है। इस विशेषता के कारण ये Kavita और अधिक प्रभावशाली हो गई है। आप ध्यान देंगे तो इस Kavita में आपको और भी अनेक विशेष बातें दिखाई देंगी। क, इस Kavita को एक बार फिर से पढ़िए और अपने अपने समूह में मिलकर इस Kavita की विशेषताओं की सूची बनाइए। जैसे इस Kavita की पंक्तियों को दो चार दो चार के क्रम में बांटा गया है आदि। ख, अपने समूह की सूची को कक्षा में सबके साथ साझा कीजिए।
मिलान। स्तंभ एक और स्तंभ दो में कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं। मिलते जुलते भाव वाली पंक्तियों को रेखा खींचकर जोड़िए।
पृष्ठ पैंसठ।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में दो स्तंभ हैं, स्तंभ एक और स्तंभ दो। स्तंभ एक के नीचे लिखा है, एक, कभी तो Timir का किनारा मिलेगा। दो, Jalate Chalo ये दिए Sneh भर भर। तीन, मगर विश्व पर आज क्यों दिवस ही में घिरी आ रही है Amavas निशासी। चार, बिना Sneh विद्युत दिए जल रहे जो, बुझाओ इन्हें यूँ न पथ मिल सकेगा। स्तंभ दो के नीचे लिखा है, एक, विश्व की भलाई का ध्यान रखे बिना प्रगति करने से कोई लाभ नहीं होगा। दो, विश्व में सुख शांति क्यों कम होती जा रही है? तीन, विश्व की समस्याओं से एक न एक दिन छुटकारा अवश्य मिलेगा। चार, दूसरों के सुख चैन के लिए प्रयास करते रहिए।
अनुमान या कल्पना से अपने समूह में मिलकर चर्चा कीजिए। क, दिए और Toofan की ये कहानी चली आ रही और चलती रहेगी। दीपक और Toofan की ये कौन सी कहानी हो सकती है जो सदा से चली आ रही है? ख, जली जो प्रथम बार लौ दीप की, Swarn सी जल रही और जलती रहेगी। दीपक की ये सोने जैसी लौ क्या हो सकती है जो Anginat सालों से जल रही है? शब्दों के रूप कि जिससे Amavas बने Purnima सी। इस पंक्ति में Amavas शब्द रेखांकित है। Amavas का अर्थ है अमावस्या। इन दोनों शब्दों का अर्थ तो समान है, लेकिन इनके लिखने बोलने में थोड़ा सा अंतर है। ऐसे ही कुछ शब्द यहाँ दिए गए हैं। इनसे मिलते जुलते दूसरे शब्द Kavita से खोजकर लिखिए। पृष्ठ छियासठ। ऐसे ही कुछ अन्य शब्द आपस में चर्चा करके खोजिए और लिखिए। एक, दिया, रिक्त स्थान। दो, उजेला, रिक्त स्थान। तीन, अनगिन, रिक्त स्थान। चार, रिक्त स्थान। पाँच, रिक्त स्थान। छह, रिक्त स्थान।
अर्थ की बात। क, Jalate Chalo ये दिए Sneh भर भर। इस पंक्ति में चलो के स्थान पर रहो शब्द रखकर पढ़िए। इस शब्द के बदलने से पंक्ति के अर्थ में क्या अंतर आ रहा है? अपने समूह में चर्चा कीजिए। ख, Kavita में प्रत्येक शब्द का अपना विशेष महत्व होता है।
यदि वे शब्द बदल दिए जाएँ, तो Kavita का अर्थ भी बदल सकता है और उसकी सुंदरता में भी अंतर आ सकता है। यहाँ कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं। पंक्तियों के सामने लगभग समान अर्थों वाले कुछ शब्द दिए गए हैं। आप उनमें से वो शब्द चुनिए जो उस पंक्ति में सबसे उपयुक्त रहेगा। एक, बहाते चलो, रिक्त स्थान, तुम वो निरंतर। शब्द हैं नैया, नाव या नौका। कभी तो Timir का रिक्त स्थान मिलेगा। शब्द हैं तट, तीर या किनारा। दो, रहेगा स्थान पर दिया एक भी यदि। रिक्त स्थान भरने के लिए शब्द हैं धरा, धरती, भूमि। कभी तो Nisha को रिक्त स्थान मिलेगा। शब्द हैं प्रातः, सुबह, सवेरा। तीन, जला दीप पहला तुम्ही ने रिक्त स्थान की। रिक्त स्थान भरने के लिए शब्द हैं अंधकार, Timir, अंधेरे। Chunauti, रिक्त स्थान बार स्वीकार की थी। कितनी बार स्वीकार की थी? प्रथम, अव्वल या पहली बार?
प्रतीक क, कभी तो Nisha को सवेरा मिलेगा। यहाँ पर Nisha और सवेरा शब्द रेखांकित हैं। Nisha का अर्थ है रात, सवेरा का अर्थ है सुबह। पृष्ठ संख्या सड़सठ। आपने अनुभव किया होगा कि Kavita में इन दोनों शब्दों का प्रयोग रात और सुबह के लिए नहीं किया गया है। अपने समूह में चर्चा करके पता लगाइए कि Nisha और सवेरा का इस Kavita में क्या-क्या अर्थ हो सकता है। संकेत, Nisha से जुड़ा है अंधेरा और सवेरे से जुड़ा है उजाला। ख, Kavita में से चुनकर कुछ शब्द यहाँ दिए गए हैं। अपने समूह में मिलकर इन पर चर्चा कीजिए और इन्हें उपयुक्त स्थान पर लिखिए। यहाँ पर एक तालिका है। तालिका की दो पंक्तियाँ हैं। पहली पंक्ति के शब्द हैं दिए, अंधेरा, Amavas, Purnima, दिवस, Timir, नाव और किनारा। दूसरी पंक्ति के शब्द हैं शिला, ज्योति, उजेला, Toofan, लौ, Swarn, जलना और बुझना।
इस पृष्ठ पर मध्य में जो चित्र बना है, उसमें सबसे ऊपर लिखा है सवेरा और उसके नीचे आठ बादल के चित्र हैं। आपको सवेरे से मिलते जुलते शब्द तालिका में से ढूंढकर इन बादलों में लिखने हैं। इसी पृष्ठ के निचले भाग में इससे मिलता जुलता एक और चित्र बना है। सबसे ऊपर लिखा है Nisha और इसके नीचे जो खाली बादल हैं, उनमें आपने Nisha शब्द से मिलते हुए शब्दों को तालिका से ढूंढकर भरना है।
पृष्ठ संख्या अड़सठ। ग, अपने समूह में मिलकर Nisha और सवेरा के लिए कुछ और शब्द सोचिए और लिखिए। संकेत, यहाँ दिए गए चित्र देखिए और इन पर विचार कीजिए।
इस पृष्ठ पर आठ चित्र दिए गए हैं। बाईं ओर वाले सबसे ऊपर चित्र में पहाड़ के ऊपर खड़ा सैनिक भारतीय झंडा लहरा रहा है, जबकि दाईं ओर के पहाड़ों में वो भारतीय सैनिक नहीं है। ठीक इसके नीचे दो और चित्र हैं, भारत की हरियाली के। मगर बाईं ओर वाला चित्र नीले रंग का या अंधेरात्मक है और दाईं ओर वाला चित्र नीले रंग का नहीं है, उसमें उजाला है। इसी श्रृंखला में तीसरे चित्र में बाईं ओर फूलों का पौधा है, जिसमें काफ़ी सारे फूल हैं, मगर उसी ओर इसी चित्र की दाईं ओर सिर्फ़ एक पौधा है जिसमें केवल दो फूल हैं। इस पृष्ठ के सबसे निचले भाग में चाँद का वर्णन है। बाईं ओर वाले चित्र में Purnima का चाँद है, लेकिन दाईं ओर वाले चित्र में यही Purnima का चाँद बादलों से ढका है।
पंक्ति से पंक्ति, जला दीप पहला तुम्ही ने Timir की, Chunauti प्रथम बार स्वीकार की थी। पृष्ठ संख्या उनहत्तर। Kavita की इस पंक्ति को वाक्य के रूप में इस प्रकार लिख सकते हैं। तुम्ही ने पहला दीप जला, Timir की Chunauti प्रथम बार स्वीकार की थी। अब यहाँ दी गई पंक्तियों को इसी प्रकार वाक्यों के रूप में लिखिए। एक, बहाते चलो नाव तुम वो निरंतर। दो, Jalate Chalo ये दिए Sneh भर भर। तीन, बुझाओ इन्हें यो ना पथ मिल सकेगा। और चार, मगर विश्व पर आज क्यों दिवस ही में घिरी आ रही है Amavas Nisha सी। सा, सी, से का प्रयोग। घिरी आ रही है Amavas Nisha सी, Swarn सी जल रही और जलती रहेगी। इन पंक्तियों में कुछ शब्दों के नीचे रेखा खिंची है। इनमें सी शब्द पर ध्यान दीजिए। यहाँ सी शब्द समानता दिखाने के लिए प्रयोग किया गया है। सा, सी, से का प्रयोग जब समानता दिखाने के लिए किया जाता है तो इनसे पहले योजक चिन्ह का प्रयोग किया जाता है। अब आप भी विभिन्न शब्दों के साथ सा, सी, से का प्रयोग करते हुए अपनी कल्पना से पाँच वाक्य अपनी लेखन पुस्तिका में लिखिए।
पाठ से आगे आपकी बात। क रहेगा धरा पर दिया एक भी यदि, कभी तो Nisha को सवेरा मिलेगा। यदि हर व्यक्ति अपना कर्तव्य समझ ले और दूसरों की भलाई के लिए कार्य करे तो पूरी दुनिया सुंदर बन जाएगी। आप भी दूसरों के लिए प्रतिदिन बहुत से अच्छे कार्य करते होंगे। अपने उन कार्यों के बारे में बताइए।
पृष्ठ संख्या सत्तर।
ख इस Kavita में निराश न होने, चुनौतियों का सामना करने और सबके सुख के लिए कार्य करने के लिए प्रेरित किया गया है। यदि आपको अपने किसी मित्र को निराश न होने के लिए प्रेरित करना हो तो आप क्या करेंगे? क्या कहेंगे? अपने समूह में बताइए। ग क्या आपको कभी किसी ने कोई कार्य करने के लिए प्रेरित किया है? कब, कैसे, उस घटना के बारे में बताइए।
अमावस्या और Purnima. क। भले shakti विज्ञान में है निहित वो कि जिससे Amavas बने Purnima सी। इन पंक्तियों में Amavas और Purnima सी शब्द रेखांकित हैं। आप अमावस्या और Purnima के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं। क्या आप जानते हैं कि अमावस्या और Purnima के होने का क्या कारण है? आप आकाश में रात को चंद्रमा अवश्य देखते होंगे। क्या चंद्रमा प्रतिदिन एक सा दिखाई देता है? नहीं, चंद्रमा घटता बढ़ता दिखाई देता है। आइए जानते हैं कि ऐसा कैसे होता है। आप जानते ही हैं कि चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है, जबकि पृथ्वी सूर्य की।
आप ये भी जानते हैं कि चंद्रमा का अपना कोई प्रकाश नहीं होता, वो सूर्य के प्रकाश से ही चमकता है। लेकिन पृथ्वी के कारण सूर्य के कुछ प्रकाश को चंद्रमा तक जाने में रुकावट आ जाती है। इससे पृथ्वी की छाया चंद्रमा पर पड़ती है, जो प्रतिदिन घटती बढ़ती रहती है। सूरज का जो प्रकाश बिना रुकावट चंद्रमा तक पहुँच जाता है, उसी से चंद्रमा चमकदार दिखता है। इसी छाया और उजले भाग की आकृति में आने वाले परिवर्तन को चंद्रमा की कला कहते हैं। चंद्रमा की कला धीरे धीरे बढ़ती रहती है और Purnima की रात चंद्रमा पूरा दिखने लगता है। इसके बाद कला धीरे धीरे घटती रहती है और अमावस्या वाली रात चाँद दिखाई नहीं देता। चंद्रमा की कलाओं के घटने के दिनों को कृष्ण पक्ष कहते हैं। कृष्ण शब्द का एक अर्थ काला भी है। इसी प्रकार चंद्रमा की कलाओं के बढ़ने के दिनों को शुक्ल पक्ष कहते हैं। शुक्ल शब्द का एक अर्थ उजला भी है। पृष्ठ संख्या इकहत्तर।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक चित्र है, जिसमें चार दिशाएँ वर्णन हैं। सबसे ऊपर लिखा है Purnima, दाईं ओर लिखा है कृष्ण पक्ष, बाईं ओर लिखा है शुक्ल पक्ष और सबसे नीचे लिखा है अमावस्या। ये एक गोलाकार है जिसमें चंद्रमा के पंद्रह विभिन्न रूप हैं। ख, यहाँ दिए गए इस चित्र में अमावस्या, Purnima, कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष को पहचानिए और ये नाम उपयुक्त स्थानों पर लिखिए। तो आप अपने शिक्षक, परिजनों या इंटरनेट की सहायता भी ले सकते हैं। इसी पृष्ठ के निचले भाग में उसके अंतिम रूप का वर्णन है।
पृष्ठ संख्या बहत्तर।
तिथि पत्र। आपने तिथि पत्र कैलेंडर अवश्य देखा होगा। उसमें साल के सभी महीनों की तिथियों की जानकारी दी जाती है। यहाँ पर तिथि पत्र के एक महीने का पृष्ठ दिया गया है। इसे ध्यान से देखिए और प्रश्नों के उत्तर दीजिए।
यहाँ पर जनवरी 2023 का कैलेंडर है। नीचे लिखा है 11 से 30 पौष, 1 से 11 माघ, शक 1944। यहाँ पर दाईं तरफ़ दिनों के नाम हैं और बाईं तरफ़ उनके आगे तिथियाँ हैं। पहली पंक्ति में लिखा है रविवार, उसके आगे की तिथियाँ हैं एक दशमी शुक्ल, आठ द्वितीया कृष्ण, पंद्रह अष्टमी कृष्ण, बाईस प्रतिपदा शुक्ल और उनतीस अष्टमी शुक्ल। सोमवार के सामने की तिथियाँ हैं दो एकादशी शुक्ल, नौ द्वितीया कृष्ण, सोलह नवमी कृष्ण, तेईस द्वितीया शुक्ल, तीस नवमी शुक्ल। मंगलवार के सामने की तिथियाँ हैं तीन द्वादशी शुक्ल, दस तृतीया कृष्ण, सत्रह दशमी कृष्ण, चौबीस तृतीया शुक्ल, इकतीस दशमी शुक्ल। बुधवार के सामने की तिथियाँ हैं चार त्रयोदशी शुक्ल, ग्यारह चतुर्थी कृष्ण, अठारह एकादशी कृष्ण, पच्चीस चतुर्थी शुक्ल। गुरुवार के सामने की तिथियाँ हैं पाँच चतुर्दशी शुक्ल, बारह पंचमी कृष्ण, उन्नीस द्वादशी कृष्ण, छब्बीस वसंत पंचमी शुक्ल। शुक्रवार के सामने की तिथियाँ हैं छह Purnima, तेरह षष्ठी कृष्ण, बीस त्रयोदशी कृष्ण, सत्ताईस षष्ठी शुक्ल। और शनिवार के सामने की तिथियाँ हैं सात प्रतिपदा कृष्ण, चौदह सप्तमी कृष्ण, इक्कीस अमावस्या और अट्ठाईस सप्तमी शुक्ल। पृष्ठ संख्या तिहत्तर। क। दिए गए महीने में कुल कितने दिन हैं? ख। Purnima और अमावस्या किस दिनांक और वार को पड़ रही है? ग। कृष्ण पक्ष की सप्तमी और शुक्ल पक्ष की सप्तमी में कितने दिनों का अंतर है? घ। इस महीने में कृष्ण पक्ष में कुल कितने दिन हैं? और अंगा, वसंत पंचमी की तिथि बताइए।
इस पृष्ठ के मध्य भाग में एक चित्र है जो वसंत पंचमी का वर्णन कर रहा है। यहाँ पर एक युवती है जिसके सामने हिरन का एक बच्चा है। साथ ही पेड़ पर लगे हुए पत्ते भी गिर रहे हैं और सूरज का प्रकाश पूरे जोरों पर है, यानी ये बसंत पंचमी का दिन है। आज की पहेली, समय Sakshi है कि जलते हुए दीप Anginat तुम्हारे पवन ने बुझाए।
पवन शब्द का अर्थ है हवा। यहाँ एक अक्षर जाल दिया गया है। इसमें पवन के लिए उपयोग किए जाने वाले अलग-अलग नाम या शब्द छिपे हैं। आपको उन्हें खोजकर उन पर घेरा बनाना है, जैसा एक हमने पहले से बना दिया है। देखते हैं आप कितने सही नाम या शब्द खोज पाते हैं।
पृष्ठ संख्या चौहत्तर।
इस पृष्ठ के ऊपरी भाग में एक चौकोर है जिसके पाँच हिस्से हैं। पाँच ही इसमें पंक्तियाँ भी हैं और इन सभी 25 भागों में विभिन्न अक्षर लिखे हैं जो इस प्रकार से हैं। बा, द, ल, ई, ब, प, अ, नि, ल, या, व, क, स, मी, र, न, ह, वा, यु, ब, मा, रु, त, स, ड़।
खोजबीन के लिए यहाँ Kavita से संबंधित कुछ रचनाएँ दी गई हैं। इन्हें पुस्तक में दिए गए क्यूआर कोड की सहायता से पढ़ें, देखें व समझें। एक, हम सब सुमन एक उपवन के। दो, बढ़े चलो। तीन, रोज बदलता कैसे चाँद, भाग एक। और चार, रोज बदलता कैसे चाँद, भाग दो।
अभी आप सुन रहे थे कक्षा 6 की Hindi की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Malhaar, वाचन स्वर प्रवीण शर्मा और ममता मलकानी, ध्वन्यांकन मंजू कुमारी, निर्माण सहयोग कुसुमलता और चेतना शर्मा, निर्देशन एवं निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.